तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं अपना जितना भी BETTA FISH है वो सभी का पानी बदलने वाला हूँ, मतलब वाटर चेंज करने वाला हूँ। तो किस तरीके से मैं पानी चेंज करता हूँ, कौन सा पानी मैं यूज़ करता हूँ, वो सब कुछ दिखाऊंगा। तो वीडियो को दोस्तों आप लोग ध्यान से देखना, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट मेरे पास आया है कि उसने BETTA FISH का पानी चेंज किया, उसके दो दिन के बाद BETTA FISH में फिन ड्रॉप हो गया, मतलब BETTA FISH का जो फिन है वो शरीर से अलग हो रहा है। किसी किसी का BETTA FISH खाना छोड़ दिया वाटर चेंज करने के बाद। तो ये सब क्यों होता है और किस तरीके से ये सब आप अवॉइड कर पाओगे वो भी वीडियो में आपको डिटेल में समझाऊंगा। और वीडियो में जितना भी आप BETTA FISH देखोगे वो करंट स्टॉक है, मतलब अभी वो BETTA FISH सेलिंग के लिए अवेलेबल है। मगर दोस्तों मेरे पास अभी बॉक्स नहीं है। मैं कुछ दिन पहले जो थर्मोकॉल का फैक्ट्री होता है वहाँ पे जाके मैनेजर से बात करके आया हूँ। कुछ ही दिन के बाद मेरा कार्टन मेरे पास आ जाएगा, तब मैं आप लोगों का जो कार्टन है वो लेके मैं मछलियाँ सेंड करना चालू कर दूँगा। फिलहाल आप लोग ऑर्डर प्लेस कर पाओगे, किस तरीके से ऑर्डर प्लेस करना है वो भी वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गवाए ये वीडियो सीधा शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं अपना जितना भी रैक में BETTA FISH है उन सभी का वाटर चेंज करने वाला हूं। उनके उसके बाद घर के अंदर बेड के नीचे जितना भी BETTA FISH है उसका वाटर चेंज करूंगा। जी हाँ दोस्तों, मेरा बेड के नीचे भी BETTA FISH है, क्योंकि घर के अंदर थोड़ा सा गर्मी होता है, इसीलिए घर के अंदर बेड के नीचे मैंने BETTA FISH रखा है। बाकी जितना भी BETTA FISH मेरे घर के बाहर है वो सभी BETTA FISH को ठंड से बचाने के लिए मैंने ये दारू का बॉटल ऊपर दिया है और उसके नीचे मैंने एक प्लास्टिक का मतलब, सीट लगा दिया है ताकि ठंडा हवा अंदर ना जाने पाए और अंदर का जो गर्म हवा है वो बाहर ना आने पाए, इसीलिए मैंने ये मतलब तरीका लगाया है। अगर आप BETTA FISH को बाहर रखते हो तो आप भी इस तरीके से एक प्लास्टिक का सीट यूज़ कर सकते हो। तो जितना भी BETTA FISH है मैं अभी नीचे उतार लूँगा, उतारने के बाद सभी BETTA FISH का वाटर चेंज करूँगा। तो एक हाथ में मेरा फ़ोन है, मतलब कैमरा कर रहा हूँ, एक हाथ से वीडियो कर रहा हूँ और दूसरा, दूसरा हाथ से मैं मछलियाँ नीचे रख रहा हूँ, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो मछली का क्वालिटी आप लोग देख लीजिए। और हाँ दोस्तों, जिसको भी ऑर्डर करना है प्लीज़ कुछ दिन ऑर्डर और वेट कर जाओ। वीडियो में जितना भी मछली देख रहे हो वो सब सेलिंग के लिए अवेलेबल है। आप लोगों को जो भी मछली चाहिए स्क्रीनशॉट लेके मेरे को व्हाट्सएप में भेज दीजिए। ये जितना भी मेल देख रहे हो सभी का प्राइस वन फिफ्टी रुपीज़, मतलब डेढ़ सौ रुपीज़ करके पीस है। अगर कोई पाँच से ज़्यादा मेल लेना चाहते हो तो पाँच से ज़्यादा मेल का प्राइस आपका एक सौ बीस, एक सौ तीस करके आ जाएगा। और अगर कोई फीमेल लेना चाहते हो तो पचास साठ रुपये करके फीमेल है, मतलब fix fifty rupees to sixty rupees करके फीमेल है। और कोई अगर पेयर लेना चाहते हो, मतलब एक मेल एक फीमेल लेना चाहते हो तो दो सौ रुपये में एक मेल एक फीमेल आ जाएगा। स्क्रीन पे नंबर जो है वो मैंने ऑलरेडी वीडियो के स्टार्टिंग में दिखा दिया था, तो ऑर्डर आप लोग कर सकते हो। मगर कुछ दिन बाद से मैं शिपिंग करना चालू करूँगा। और जो पानी मैं यूज़ करता हूँ वाटर चेंजिंग के लिए वो पानी पहले आप लोग देख लीजिए, ये पानी किस तरीके से मैं रेडी करता हूँ। बहुत सारे वीडियो में मैंने बोल दिया है, इस वीडियो में भी मैं बोल देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करता है, नया नया सब्सक्राइबर होता है, उनको पता नहीं होता है किस तरीके से मैंने ये पानी रेडी किया है। तो देखिए, ये नॉर्मली नल का जो पानी होता है वही पानी है, सिर्फ और सिर्फ वो पानी, ये ये जो पानी है तीन से पाँच दिन पुराना है, टोटल चार दिन पुराना है ये पानी मेरे पास। और इसके नीचे मैंने आलमंड लीफ दे के रखा है। आलमंड लीफ मतलब ये इंडियन आलमंड लीफ नहीं है, हमारा जो बास्को बादाम बोलते हैं बांग्ला में, वो एक बादाम का ही पेड़ है, तो उसका पत्ता मैंने यूज़ किया है। अब देखिए, उसका पत्ता यूज़ करने के बाद पानी इतना एल्कलाइन हो गया है, पानी के ऊपर झाग हो रहा है। ऐसा लग रहा था कि मैंने उसके उसमें किसी भी तरीके का डिटर्जेंट यूज़ किया है, ऐसा लग रहा था, मगर ऐसा कुछ को, कोई भी बात नहीं है। मैंने किसी भी तरीके का डिटर्जेंट वगैरह यूज़ नहीं किया है दोस्तों। वो नॉर्मली इस तरीके से, इस तरीके का झाग निकलता है, क्योंकि पानी में आलमंड लीफ मैंने तीन दिन से भिगो के रखा था, तो पानी में क्या है दोस्तों, एल्कलाइनिटी बहुत ज़्यादा हो गया है, इसके वजह से पानी का जो सरफेस टेंशन है वो कम हो गया है, इसलिए पानी का झाग ज़्यादा देर तक रह रहा है। जिन लोगों को समझ में नहीं आया सीधा बोल देता हूँ, आलमंड लीफ के वजह से ही ये झाग बन रहा है। तो जितना भी दोस्तों ये कंटेनर देख रहे हो, मेरे पास ये खाली कंटेनर था, इस पे मैं पानी डाल रहा हूँ। उसके बाद जिस कंटेनर पे मेरा मछली है उस मछली को हाथ में उठा के इस कंटेनर पे डाल दूंगा। कंटेनर का जो पानी है वो कलर देख सकते हो, आलमंड लीफ के वजह से कलर थोड़ा सा रेडिश ब्राउनिश कलर का हो चुका है। तो सभी कंटेनर पे मैं पानी भर लूँगा। तो दस कंटेनर मेरे पास खाली है, दस कंटेनर पे पानी भर लूँगा। फिर दस कंटेनर पे जहाँ पे मछली है वो दस मछली को उस दस कंटेनर खाली कंटेनर पे डाल दूँगा। फिर वो जो कंटेनर खाली हो जाएगा उसको अच्छे से धो के साफ़ करने के बाद उसमें पानी भरूंगा। फिर दस मछली को उसमें ला के छोड़ दूंगा। तो इस तरीके से दस दस मछली करके मैं वाटर चेंज करता रहूँगा। ये देख लीजिए, मैं हाथ में मछली को उठा रहा हूँ और मछली का हाथ में उठा के आपको क्वालिटी भी दिखा देता हूँ। देख लीजिए क्वालिटी कैसा है, आप लोग कमेंट करके बताइए। और मछली का कौन सा कौन सा वैरायटी है आप लोग कमेंट करके बताइए, क्योंकि हर बार तो मैं बताता हूँ, आज के वीडियो में आप लोग कमेंट करके बताओगे कि कौन सा मछली कौन सा वैरायटी है। तो जितना भी मछली है मैं वाटर चेंज कर रहा हूँ, सीधा मैं उठा के इस मतलब एक कंटेनर से उठा के दूसरा कंटेनर पर डाल रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये दोनों कंटेनर का जो पानी है वो दोनों कंटेनर का पानी सेम मतलब टेम्परेचर का है। अगर आप लोग जब मैं सीधा बोल देता हूँ, देखिए जब आप लोग पानी चेंज करोगे मतलब वाटर चेंज करोगे तो आप लोग एक बार हाथ हाथ दे के पानी का जो टेम्परेचर है वो एक बार अंदाज करके देख लेना। जिस पानी में आप मछली है मतलब आपका जिस कंटेनर पे ऑलरेडी मछली है उस पानी का जो टेम्परेचर और जिस पानी पे आज मछली को छोड़ने वाले हो उस पानी का जो टेम्परेचर, दोनों ऑलमोस्ट सेम होना चाहिए। आप हाथ डालो, हाथ डाल के देख लो, अगर सेम है तो डायरेक्ट मछली को उठा के छोड़ दो। अगर दोनों पानी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, मतलब ऊपर नीचे है, एक पानी बहुत ठंडा है दूसरा पानी थोड़ा सा गर्म है, तो आप काम करो, जो कंटेनर पे मछली है उस कंटेनर को दूसरे पानी की जो बदलने वाले हो उसी पानी में थोड़ा सा डुबो के रख दो, मतलब डिप करके रख दो। तो उसके बाद दोनों पानी का टेम्परेचर सेम हो जाएगा, तब मछली का पानी वाटर चेंज कीजिए। अगर इससे पहले आप लोग पानी का मतलब चेंजिंग करोगे तो मछली के मछली में एक तरीके का शौक लगता है। शौक मतलब इलेक्ट्रिक शॉक नहीं, एक तरीके का वोकल शॉक लगता है, जिसके वजह से मछलियाँ जो है वो धीरे धीरे खाना छोड़ देता है। किसी किसी मछली में शौक इतना ज़्यादा हो जाता है उसमें फिन ड्रॉप आ जाता है। तो आप लोग ये सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखना पड़ेगा, वो है पानी का मतलब क्वालिटी। देखिए जो भी पानी आप लोग यूज़ करोगे, कोशिश करना वो पानी मिनिमम तीन दिन के ऊपर पुराना होना ही चाहिए। जितना पुराना होगा उतना ही अच्छा होगा। मिनिमम आप लोग तीन दिन पुराना पानी यूज़ कीजिए। मैं नॉर्मली चार पाँच दिन पुराना पानी यूज़ करता हूँ। और उस पानी में अगर हो सके तो आर्मर लीफ डाल दीजिए। अगर आपके पास आर्मर लीफ नहीं है तो कोई बात नहीं, आप लोगों को कुछ भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल वो जो सादा पानी होता है, मतलब जो नॉर्मली क्रिस्टल क्लियर वाटर होता है, उसी को यूज़ कीजिए। मगर जैसा कि बोला तीन दिन पुराना कर लीजिए, उसके बाद यूज़ कीजिए, बेझिझक यूज़ कीजिए। किसी भी तरीके का बीमारी आपके मछली को छू तक नहीं पाएगा। यही दोस्तों मैं बोलना चाहूँगा, क्योंकि पहले क्या करता था मैं आर्मोन लीफ यूज़ नहीं करता था। जो लोग मेरा पुराना सब्सक्राइबर है उन लोगों को पता है मैं आर्मोन लीफ रिसेंटली यूज़ करना चालू किया हूँ और आर्मोन लीफ का रिजल्ट भी मेरे को अच्छा मिल रहा है। मछली जितना भी है देखिए दोस्तों कितना अच्छा कलर आया है। सभी मछली का कलर डार्क हो रहा है धीरे धीरे और मछली में स्ट्रेस भी कम आता है आर्मोन लीफ की वजह से। ऊपर से दोस्तों अभी सर्दी का मौसम है, मछलियाँ थोड़ा कम खाता है और कम खाता है मतलब मछली के शरीर में कम न्यूट्रिएंट्स जाता है। और दोस्तों आर्मोन लीफ का जो पानी है उसमें बहुत सारा न्यूट्रिएंट्स होता है और दोस्तों वही न्यूट्रिएंट्स मछली के शरीर में चला जाता है। अब दोस्तों कैसे जाता है वो एक फन फैक्ट है, आप लोगों को बता देता हूँ किस तरीके से जाता है। मछली के स्किन के थ्रू वो मिनरल या फिर जो जितना भी न्यूट्रिएंट्स होता है वो सब कुछ मछली के शरीर में जाता है। क्योंकि आप लोगों को पता है मछली जब आप हाथ में उठाते हो, मछली के शरीर में एक तरीके का स्लाइम रहता है, जो चिपचिपा सा जो कोटिंग होता है उसे स्लाइम बोला जाता है। तो स्लाइम के थ्रू मछली के शरीर में जितना भी न्यूट्रिएंट्स होता है वो चला जाता है। तो ये एक वाइट है, वाइट दोस्तों बहुत ही रेयर आता है। अभी मेरे पास कुछ वाइट अवेलेबल है, आप लोगों को जिसको भी जिसको भी चाहिए स्क्रीनशॉट लेके मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हो। और जिन लोगों का भी दोस्तों अभी शिपमेंट में दे नहीं पाया हूँ उन लोगों से माफ़ी मांग लेता हूँ पहले ही, क्योंकि आप लोगों को रीज़न मैंने ऑलरेडी पहले वीडियो में बता दिया है। थर्मोकोल का बॉक्स का रीज़न है। अभी जिसको भी दोस्तों मछली चाहिए कुछ दिन वेट कर जाओ, मछली ज़रूर मिलेगा, बराबर मिलेगा। और दोस्तों कुछ लोग मेरे से मछली ना खरीद के अभी दूसरों से मछली खरीद रहा है और ऊपर से मेरे को गाली दे रहा है, क्योंकि दूसरों से मछली खरीद रहा है तो वो लोग बहुत बड़ा बड़ा साइज़ का मछली दे रहा है। जो खरीद रहा है वो खुश हो रहा है कि इतना बड़ा साइज़ का मछली, अरे वाह बहुत सारा अंडा मिलेगा इससे। अब देखिए जब वो बीडिंग बैठा रहा है, मछली को बीडिंग के लिए बैठा रहा है, तब दोस्तों असली घपला केस उसको मिल रहा है कि कैसा मछली उसको मिला है, मछली बीडिंग हो ही नहीं रहा है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आप मेरे से मछली ना खरीद रहे हो तो ना खरीदो, ऐसा कोई बात नहीं है कि मेरे से ही मछली खरीदना पड़ेगा, मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं बोलता हूँ। आप जहाँ से भी मर्ज़ी वहाँ से मछली खरीदो, मगर एक चीज़ देख के ख़रीदो, छोटा सा मछली खरीदो। ज़्यादा बड़ा साइज़ का मछली पे पीछे मत भागो। ज़्यादा बड़ा साइज़ का मछली के पीछे भागोगे तो आपका ब्रीडिंग नहीं होगा, ब्रीडिंग सक्सेसफुल कभी भी नहीं होगा। बड़ा साइज़ का मछली है मतलब वो बूढ़ा हो चुका है, ओल्ड हो चुका है, ऑलरेडी वो बहुत बार बीट किया है, तो उसके शरीर में उतना एनर्जी नहीं है कि एक और बार वो बीट कर पाए। तो इसीलिए दोस्तों आपका ब्रीडिंग सक्सेसफुल नहीं हो रहा है। इसीलिए दोस्तों मेरे पास जितना भी मछली है देख रहे हो, ये सभी मछली का उम्र पाँच से छः महीना या फिर ज़्यादा से ज़्यादा सात महीना होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। तो जितना भी मछली है वो पूरा यंग एडल्ट मेल है, जो भी फीमेल दूंगा वो भी पूरा यंग फीमेल होगा, आपके ब्रीडिंग के लिए परफेक्ट होगा। आपके पास जाने के बाद यह मछली एक साल तक लगातार अंडा देगा, एक हफ्ता छोड़ छोड़ के अंडा देगा। तो समझ लीजिए कितना सारा अंडा देगा, कितना सारा बच्चा होगा। और जितना भी मछली आप देख रहे हो ये सब मछली को दोस्तों अच्छा खाना खिलाना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप लोग वो ऑप्टिमम पैलेट खिला रहे हो और सोच रहे हो कि आप लोगों को हर हफ्ते अंडा मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप लोगों को लाइव फूड खिलाना होगा। अब जिन लोगों के पास लाइव फूड नहीं है उन लोगों को मैं एक रास्ता बोल देता हूँ जिस तरीके से आप लोग मछली को लोड कर पाओगे जल्दी जल्दी। वो लोग श्रिम्प यूज़ करो। श्रिम्प का बात मैंने पहले ही बोल दिया। श्रिम्प मतलब जो झींगा होता है, जो बंगाली लोग चिंगड़ी माछ बोलते हैं, ज़रा बंगाली तरीके बोले दीजिए, बांग्ला चिंगड़ी माछ बोले। और जो लोग हिंदी में बात करते हैं उन लोगों को बोल देता हूँ, हिंदी में उसको झींगा बोलते हैं, खाने वाला जो झींगा मछली होता है वही, और श्रिम्प बोलते हैं इंग्लिश में। उसी को आप लोग काट काट के खिलाओ, फ्रिज में रख के खिलाओ। तीन दिन से ज़्यादा उसको फ्रिज में मत रखिए, क्योंकि तीन दिन के बाद जो झींगा होता है, जो श्रिम्प होता है, जो चिंगड़ी माछ होता है, वो लाल पड़ने लग जाता है। लाल हो जाने के बाद वो खाएगा नहीं मछली। उसके बाद अगर खा भी लेता है तो मछली के पेट में गैस का प्रॉब्लम आ सकता है, मछली का शरीर धीरे धीरे ख़राब हो सकता है। तो ये श्रिम्प आप लोग किस तरीके से खिलाओगे वो वीडियो में थोड़ा सा दिखा रहा हूँ। इस तरीके से दोस्तों आप लोग एक कटर या फिर कैंची कुछ भी लीजिए, लेने के बाद अच्छे से उसको चॉप चॉप कीजिए, मतलब अच्छे से टुकड़ा टुकड़ा कीजिए। उसके बाद मछली के टैंक पे डाल दीजिए। डालने के बाद मछली खा लेगा। अभी मैंने टॉर्च जाल मतलब टॉर्च लगा के आप लोगों को दिखा रहा हूँ तो मछलियाँ थोड़ा सा डर रहा है, मगर श्रिम्प दोस्तों मेरा मछली बहुत ही अच्छे से खाता है। आप लोगों को एक वीडियो में मैं दिखाया था कि कितना अच्छे से श्रिम्प खाता है। और जिन लोगों ने भी दोस्तों ये श्रिम्प खिलाया है अपनी मछलियों को, उन लोगों को पता है ये श्रिम्प कितना अच्छा रिजल्ट देता है। लाइव फूड जैसा सेम रिजल्ट आप लोगों को मिलेगा ये श्रिम्प से। मगर कोशिश करना कि ये श्रिम्प देने से पहले आप लोग अच्छे से इसे धो के साफ़ कर लेने का, क्योंकि अगर आप लोग डायरेक्ट श्रिम्प यूज़ करोगे, अच्छे से साफ़ नहीं करोगे, तो कई बार ऐसा होता है कि श्रिम्प को प्रिजर्व करने के लिए, मतलब लंबे टाइम तक सेल करने के लिए जो सेलर होता है वो कुछ तरीके का केमिकल मेडिसिन वगैरह यूज़ करता है। तो वो केमिकल मेडिसिन वगैरह अगर आपके मछली में चला जाएगा तो मछलियाँ मर सकता है।
इसीलिए मैं बोल रहा हूँ अगर आप श्रिम्प खिला रहे हो तो अच्छे से साफ़ करके खिलाओ, बेझिझक खिलाओ। मैं भी दोस्तों ब्रीडिंग के टाइम पे मछलियों को श्रिम्प खिलाता हूँ, मेरा मछली अच्छे से बड़ा हो जाता है। मेरा आज तक एक भी मछली श्रिम्प के वजह से मरा नहीं है। बहुत सारे लोग डर जाता है कि मेडिसिन यूज़ करता है, बहुत सारा केमिकल यूज़ करता है तो मेरा मछली मर जाएगा, तो ऐसा बात नहीं है, आपका मछली मरेगा नहीं, ठीक है। बस मैंने आप लोगों का अवेयर करने के लिए, सावधान करने के लिए ये चीज़ बोल दिया कि अच्छे से धो के खिलाओ, बेझिझक खिलाओ, आपका मछली मरेगा नहीं। जितना भी मछली देख रहे हो सभी मछली को मैंने श्रिम्प डाल दिया है। सभी मछली का पेट देख लीजिए भरा हुआ है, कुछ कुछ मछलियाँ अभी भी खा रहा है। तो जितना भी मछलियाँ खाया नहीं है वो सब दोस्तों मैं उठा लूँगा वापस से, क्योंकि मछलियाँ दोस्तों खाएगा नहीं, वो पानी में सड़ता रहेगा, सड़ते सड़ते दोस्तों पानी में अमोनिया बन जाएगा, बाद में वो अमोनिया मछली को हार्म करेगा। तो इसीलिए दोस्तों जितना भी मछली खा नहीं पाया है वो मैं उठा लूँगा। और देखिए मेरा ये बेड के नीचे है, मतलब जहाँ पे मैं सोता हूँ वो बेड के नीचे मैंने ये मछली को रखा है, क्योंकि मेरा घर में उतना जगह नहीं था कि मैं चारों तरफ मछली को रखूँ, इसलिए जहाँ पे भी मेरे को जगह मिला है वहाँ वहाँ पे मैं मछली को घुसा रहा हूँ। और ये मिथनिल ब्लू है, ये मिथनिल ब्लू मैं यूज़ करता हूँ नॉर्मली, मगर दोस्तों आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि ये जो मिथनिल ब्लू है जहाँ से मैं लाया हूँ मेरे को पता है कि ये ओरिजिनल मिथनिल ब्लू है। बहुत सारे जगह पे फ्रॉड भी होता है, बहुत सारे लोग क्या करता है ये मिथनिल ब्लू को एक पैकेट खोल के चार पांच पैकेट बना लेता है, सिर्फ पानी में घोल के कलर ब्लू कर देता है, उसके बाद वो मिथनिल ब्लू वो लोग बेचता है। तो ऐसे मिथनिल ब्लूज के पीछे आप लोग मत भागो। अस्सी रुपये वाला एक मिथनिल ब्लू मिलता है, वो अच्छा कंपनी का होता है, तो वो आप लोग यूज़ कर सकते हो। अगर आपका भरोसा है कि ये दस दस रुपये वाला जो मिथनिल ब्लू मैं यूज़ कर रहा हूँ, अगर आप जहाँ से ख़रीद रहे हो आपको अगर भरोसा है वो शॉपकीपर के ऊपर, तो आप लोग बेझिझक वो यूज़ कर सकते हो। मगर बहुत सी जगह पे दोस्तों गलत तरीके से पैसा कमाने के लिए लोग ये यूज़ करते हैं, तो आप लोग देख के वो मिथनिल ब्लू खरीदिए, क्योंकि बहुत बार वो दोस्तों मेरे को ऐसा कमेंट आया है कि एंजल फिश का अंडा हैच करने के लिए मिथनिल ब्लू मैंने यूज़ किया, मगर एंजल फिश का अंडा हैच नहीं हुआ। तो देखिए वो हैच ना होने के पीछे वही रीज़न है कि मिथनिल ब्लू फेक था, उसमें बहुत कम मिथनिल ब्लू था, पानी में घोल के वो पानी का सिर्फ कलर ब्लू करने के लिए मिथनिल ब्लू डाला गया था, और वो मिथनिल ब्लू खरीद के बहुत सारे लोग मतलब बेगा-, बेवकूफ़ भी बना है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ मिथनिल ब्लू जब भी ख़रीदो महंगा ख़रीदो, अस्सी रुपये वाला, एक सौ बीस रुपये वाला, डेढ़ सौ रुपये वाला ख़रीदो, आपका वो मिथनिल ब्लू सालों साल चलेगा। पैसे के पीछे मत भागो कि सस्ता वाला सस्ता वाला चाहिए, सस्ता वाला ख़रीदोगे तो भाई आपका मछली जाएगा, ठीक है, मर जाएगा, सीधा बात। तो जितना भी मछली है वो खाना दिया हो गया है, पानी भी मैंने चेंज कर दिया है। तो जितना भी मछली को जहाँ जहाँ पे रखना है वो सब मछली को मैं बेड के नीचे रखने वाला हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं इसके ऊपर एक प्लास्टिक का सीट लगा दूंगा। प्लास्टिक का सीट किस तरीके से लगाना है वो भी दिखाऊंगा, और क्यों मैं वो प्लास्टिक का सीट यूज़ कर रहा हूँ वो भी पहले मैं बता देता हूँ। क्योंकि दोस्तों प्लास्टिक का सीट यूज़ करने से मछली में जितना भी मतलब ह-, ठंडा हवा जाता है वो हवा जाने का जो रास्ता है वो ब्लॉक हो जाएगा, तो मछली, मछली को ज़्यादा ठंड नहीं लगेगा। मछली को भी दोस्तों ठंड लगता है, बहुत सारे लोग ये बात सुन के हंसता है कि मछली को कैसे ठंड लग सकता है, वो तो पानी में रहता है।
मगर दोस्तों पानी का टेम्परेचर अगर लो हो जाता है मछली को ठंड ज़रूर से लगता है। जो लोग फिश हॉबी में पुराना मतलब हॉबिस्ट हो उन लोगों को तो ये बात ज़रूर से पता है, मगर जो लोग नया हॉबी में आया है उन लोगों को ये चीज़ पता नहीं है। तो आप लोगों को मैं बोलूँगा कि जिस लोग मतलब जो भी नया हॉबी में हो वो सब ये कोशिश करो कि सर्दी के टाइम पे आपका गप्पी मौली जो भी मछली है उसका जो टैंक है, मतलब जो एक्वेरियम में आप मछली रख रहे हो या फिर जिस भी कंटेनर पे आप मछली रख रहे हो उस कंटेनर का ऊपर का हिस्सा पूरा कवर रखने की कोशिश करो, क्योंकि कवर रखोगे तो अंदर का गर्म हवा बाहर नहीं आने पाएगा और बाहर का जो ठंडा हवा है वो अंदर नहीं जा पाएगा। तो इसीलिए दोस्तों मैं ये प्लास्टिक का सीट यूज़ कर रहा हूँ। और मेरा ये प्लास्टिक का सीट यूज़ करने का एक और वजह है, मेरे पास ज़्यादा जगह नहीं है तो मैं क्या करता हूँ इसके ऊपर एक और रैक में बिछा देता हूँ। मतलब अभी देख रहे हो कि मैंने नीचे BETTA FISH रखा है और इसके ऊपर भी कुछ मेरा मेरे को जगह मिल जाएगा BETTA FISH रखने के लिए, उसके ऊपर भी मैं BETTA FISH रख दूँगा। ऊपर से मेरे पास घर के बाहर एक रैक है, उस रैक पे भी मैं कंटेनर पे BETTA FISH रखता हूँ। उसके बाद मेरा जो फार्म है, बाहर का पूरा फार्म है, आउटडोर फार्म, वहाँ पे क्या करता हूँ जो थर्मोकोल का पेटी है उसके ऊपर भी मैं ये कंटेनर रख देता हूँ। उसके बाद घर के बाहर जितना भी जगह है चारों तरफ मतलब कंटेनर पे BETTA FISH ही BETTA FISH है, क्योंकि नॉर्मली बहुत सारा BETTA FISH मेरे को रखना पड़ता है आप लोगों के लिए, क्योंकि किसी को सुपर रेड पसंद है तो किसी को मिल्की वाइट, किसी को मस्टर्ड गैस अच्छा लगता है तो किसी को क्राउन टेल का मस्टर्ड गैस। तो बहुत सारे लोगों का अलग अलग पसंद होने की वजह से मैं हर एक का रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं कर पाता हूँ। और हर बार दोस्तों मैं नया नया मछली लाता हूँ तो कुछ कुछ मछलियाँ मेरे पास रह जाता है, बाकी जो मछली हॉबिस्ट को पसंद नहीं आता है वो मछली मैं होलसेलर को दे देता हूँ। होलसेलर को पहले मैं वीडियो सेंड कर देता हूँ कि ये ये मछली है। होलसेलर अगर होलसेलर अगर बोलता है कि ये सब मछलियाँ मेरे को पैक कर दो तो वो 800, 1000 या फिर 1200 जितना भी मछली होता है वो पैक करके मैं होलसेलर को भेज देता हूँ। और जितना भी अच्छे अच्छा मछली होता है वो सब मछली दोस्तों आप जैसे हॉबिस्ट को मिलता है, जो लोग 5 पीस 10 पीस 20 पीस लेने वाले हो उन लोगों को अच्छे से अच्छे मछली में देने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि अभी ये मछली देख लो, ये डम्बो ईयर लेवेंडर है, तो ये मछली भी किसी एक हॉबिस्ट के पास ही जाएगा क्योंकि ये मछली का क्वालिटी बहुत बढ़िया है। कुछ कुछ मछली में कुछ कुछ मछली में दोस्तों ऐसा होता है कि उसका टेल का फिन थोड़ा सा छोटा हो गया या फिर नीचे का फिन थोड़ा सा छोटा हो गया या फिर नीचे का फिन बड़ा है टेल का फिन छोटा है, तो ऐसे मछली को दोस्तों मैं हॉबिस्ट को नहीं देता हूँ कि हॉबिस्ट एक दो मछली लेगा वो कुछ आएगा कि उसका मछली सबसे अच्छा हो, तो इसीलिए मैं हॉबिस्ट को हमेशा अच्छा मछली देता हूँ। और जो होलसेलर होता है उनको पहले मैं वीडियो सेंड कर देता हूँ कि मेरे पास ऐसा ऐसा मछली है जो देख लो आप पहले, उसके बाद मछली खरीदो, क्योंकि मैं किसी को भी अंधेरे में रख के मछलियाँ बेचता नहीं हूँ। अब अंधेरे में रखने से मेरा मतलब ये नहीं कि उसको अंधेरा घर में रख दिया उसके बाद उसको मछलियाँ दे रहा हूँ, ऐसा बात नहीं है। मैं उसको पहले अच्छे से दिखा देता हूँ कि कैसा कैसा मछली मेरे पास है, उसके बाद अगर वो लेना चाहते हैं तो लेता है। ऐसे बात भी नहीं है कि मैं उसको पूरा छांट मछली देता हूँ। जितना भी मछली देख रहे हो ये होलसेलिंग प्लस रिटेलिंग सभी के लिए है। कोई भी मछली अगर आपको ख़राब लगा है तो वो मछली मेरे को बताइए, वो टाइमलाइन आप लोग मेंशन करके बताइए कि ये मछली ख़राब है। एक एक मछली दोस्तों मैंने सिलेक्ट करके लाया है, हर एक मछली टॉप नॉच है, एक एक मछली भी आपको ख़राब नहीं मिलेगा। बस दोस्तों कुछ कुछ मछली में फिन रॉट हुआ था, वो फिन रॉट का मछली मैं किस तरीके से ठीक कर रहा हूँ वो भी एक वीडियो में बताऊँगा। तीन या चार मछली का टोटल फिन रॉट हुआ है, तो वो मछली को मैं किस तरीके से ठीक कर रहा हूँ वो भी एक वीडियो में आपको बताऊँगा। तो वो वाला वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और दोस्तों ये वाला चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत ही जल्द हमारा वन के सब्सक्राइबर होने वाला है। मतलब जो व्लॉगिंग चैनल है ये हमारा व्लॉगिंग चैनल है, तो इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखिए, वन के सब्सक्राइबर होने वाला है। और वन के सब्सक्राइबर होने के बाद दोस्तों एक स्पेशल वीडियो आएगा, तो क्या वो स्पेशल वीडियो है वो एक सरप्राइज़ है, आप लोगों का अभी नहीं बताऊंगा। सरप्राइज़ का मतलब थोड़ा सा छुपा हुआ है। तो अगले वीडियो में दोस्तों मैं दिखाऊंगा किस तरीके से फिनरॉड वाला जो मछली है उसको मैं केयर कर रहा हूँ, वो सब कुछ दिखाऊंगा। तो यहाँ पे दोस्तों तीन मछली का फिनरॉड हुआ था, अभी वो मछली पूरा ठीक हो चुका है। ठीक होने के बाद वो मछली कैसा दिख रहा है आप लोग देख लीजिए। ये मछली का फिनरॉड हुआ था, क्या आपको लगता है कि ये मछली फिनरॉड हुआ था? पूरा मतलब नया ही जैसे उसका फिन ग्रो हो गया है। तो ये तीन मछली का फिन रॉड हुआ था, बाकी का जितना भी मछली है वो मछली।
हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है।
तो चलो काम पर लग जाओ।